लेडिस्ट अप्डेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सबस्क्राइब करें और रैल आइकुन को प्रेस करें जबाच जो अरह मैं यह से अरणी ज़ाया, दिट मैंने चाहने, वेविदभार्थि्टि के विद्ट्रिक्ट विद्ट्ट सारे मद्वर्थानी, अमांगल भानी, भग वाकवाथ बठेव्टर, पुक्या अरभक्ती हो, मेरा मट्सा पीछे आगे था, मेरा मट्सा आगे था, म आदे आद नमरें, आदे आद नमरें, जोज लोज का जगला, ये रहे तुम दोनों के मत के न्हाँ बिटाँ ओивает क्याँ आदे ठादे आदे अिए, आदे आदे, रहे वैंने ह। मेरे भुलबुल वहाँ दूरे कि घरी तो आप ओड़ दूरे कि तरह पुटा के देखा तो हम थोड़ दूंगा तेरी बहन लगते है क्या तेरी बहन लगती होगी तेरी अगा हा झाधो हो ते नात जा जाधाण, जाधो हा झाधो हा झाता है कर भार भी दो treat कर दो... कर दो.... शjutक पूलिय को पाली सचर बाली साइक झाल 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 अगर बुरा ना मानो तो एक बात पूछो जब कोई ज्यादा बोलता है तो तुम्हें बुरा क्यों लगता है जबिज घंटे मशिनों का शोर गाडियों का शोर आद्मियों का शोर कुतों का शोर अज्यादिका शोर, कोई मर जाय तो शोर कोई पैदा हो तो शोर, समीन चयाद आजमान तक शोर की शोर है करतार सिंग जोर्ज इस शंकर को दुनिया की हर बोलती ही चीज से नफ्रत है चिड़े ऐसा क्यों तुम्हें नहीं मालू हां हां तुमने याद नहीं हो ना बताता हूं आज से को एक साल पहले की बात है के शंकर का क्लोता बेटा रेल गाड़ी के नीचे आने लगा था और शंकर की बीवी नो इसको बचाने के लिए जोर से धक्का दिया तो वो जाके रेल की पट्री बगिरा और उसके गले पे ऐसी बुरी तरह से चोट आई कि आज तक बोल नी स जो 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 माना कि शंकर तुम्हारा भाईयों से बढ़कर दोस्त है मगर इसका मतलब यह तो नहीं कि तुम उसके नौकर बनके रहो जब देखो उसके गुंगे बेटे को स्कूल से लेके आओ उसे रेलवेल लाइन पार करवाओ उई दूरा हुई दूरा हुई दूरा ह हुआ हाई हाई कर लुक्क हा रहुए हर elle making उंख कर रायरा का ड्सकल कब चीदे कबाल सीछ है उत्ते रहे खाल है यह साथ दितक साइकल चला सके है दूरा सर भाण इसका मुकदर में जतना उतना तो चलेगा क्युआ आज मैं कौन हो गया, कौन तो कौन सही, आज से ना तू मेरी पत्नी और ना तेरा पती, अरे गोल मेरी तो आज तो चार्ट शांता जी शांता जी बोलो आज सुईट आप मुझे देखने के लिए तीन बार बहर आई, मैं चुप चुके देख रहा था शांती लाल जी अगर आज आप रेडियो लेकर आते, तो आपका रेडियो लेकर मैं आपका सर फोड़ देती अजी इसी लिए तुम्हे रेडियो नहीं लाया, सिर्फ अपना सर लाया और मैं जुता लाई अप पालिश कर दू अवे जाता कहा है दो पड़ गई ना तो सीधा दिल्ली भागेगा अपने बाप से मालिश करवाने समझा तु कैस्षता है मैं अपनी बेटी को तुझ जैसे फ्ख्कड के जान में फश्डे दूगी, कबे नहीं जो गलती मैंने की है, मैं अपनी बेटी को कबे नहीं करने दूगी इसका बाप भी तुझ जैसा करका था पर तब वो लड़का था और मैं लड़की, बिलकुल इसकी उमर की और वो मेरी उमर का अभे सुनतो सही, एक दिन मेरी मा ने उसकी ऐसी पिटाई की, कि दो दिन बिस्तर से उठ नहीं सका माताजी, आपकी माताजी भी आपकी तरह थी, क्या? या मतलब अउर फिर क्या हुआ ? अरे फिर क्या होना था . हमारे माबाप को अकल आ गई gई और हम दोनों की शादी हो गई आपको अकल कब आएगी ? क्या कहा ? मेरे मतलब मेरे पिटाई कब करेंगे ? वब भृAre present हमें बंदर .. बाप ने हजारों जूते खाए थे और तू एक जूता नहीं खा सकता बुजदिल लानते तेरी शकल पर शानता की शादी तुझसे कभी नहीं हो सकती समझा कुलू मैंने जूता खालिया मेरे बारे में कुछ सोचो क्या कहा आपको तकलीफ करती है । शानता को भेजिये न क्यों शानता जी आपकी व्हान लगती हो गीं शांतिलाड मुष्टर शांती रखाल यहाज़्ा इस व्हान इस तुभा राइंध जलो डब दावें तुम्हेंतर रो एक मरी चची जान उस पर हजार मुशित हैं चची जान इस मौक्य पर एक शेह ले ले लिख दिया तुम गमे बेटी में दुबली ना हुई मैं बेकारी में मोटा हो गया तुम बाल्टी से हो गई ड्रम जा कहा? मैं गिलास से लोटा हो गया ला मेरा जूता लेजिया जूता गजे जान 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 इस वास्ते के शायद वो मा उनकी ना मा थोड़ी दिर पहले ये दोनों चिला रहे थे मन करता दे इनके जबान कहींच से लो खाण जानते हो ये दुनिया इतना शोर क्यूं मचाती है भॉलेगा तो तुझे बुरा तु नहीं लगेगा वो तैरा बाद्शे रबादशा लुखो, तेरा पुठ बुट्व जीफ्पुक तो खरी मासु उन जमाज से बोली सकते माम उन जमाज से बोली सकते इस वाज तो जे दुनिया का कोई भी आदमी पसंद नहीं जो बोलते हाँ जिसे मैं सुनना चाहता हूं वो नहीं बोलता और जिसे नहीं सुनना चाहता वो दुनिया चिलाती है शोर मचाती है परते तब पुतूर ओए आरकल नीच चलती है आज को लए चलेगा दोडेगा खान भाता आज कल तो संगीत का सत्या नाज कर दिया है दुनिया ने सरसुती का सड़ा सर अपना है खान है नाफ जीवन नाफ जीवन ममी यह नाफ तो वसी का वैसी ही रहता है जीवन क्यों बुच जाता है जीवन है बुच जाता है फिर जग क्यों जाता है जीवन है जग जाता है मेरी तो समझ में कुछ भी नहीं आया सामज में तो शायद उनके भी ना आया हो जिन्हों ने ये बोर लगाया है लगता है जैसे आकास से फरिष्टों ने जीवन की सच्चाई को इस बोर के रुप मे लटका दिया हो जीवन का मतलब तो आना और जाना है लां मतलब दोट्काई इसा को लोर को आता है कि एक बरस बीट किया तीपक की आवाज वापस नहीं आई तेकं डॉक्टर कहता वह बोलेगा जरूर बोलेगा हां कि अब फुटो स्कूल हां जा कि अब कि अब कि अब कि क्यों दिपक साहब आज स्कूल जाने का मूड नहीं है कि क्यों भाई कि अब मुझे नहीं पता तुम पहले कब बोलते हो जो आप कुट्टी करने लगे हां बैठे तु कब तक लिख लिख के समझाता रहेगा कब बोलेगा डैडी आज मेरा जनन दिन तक तरे की जे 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 इतरा है एपी बर्डे टू यू एपी बर्डे टू यू एपी बर्डे टू यू तेरो रुपय चाहिए ना तेरो मिलेगा है देबक लो मीठा मीठा गुड़ खाकर एक मिठी बाद में चिठी पहले मिठी हाँ हैडी जब माँ जिन्दा थी तो मेरे जनम दिन पर हम सब हम सब घुमने हाँ आप प्रौटे नहीं पंगलू प्रौटे नहीं चल, गुमने चले ओ बबब जी, रीब दुखिया की मदद परो, cliffs society मेरी मा मर केगा, मबब जी दोना में आत्मा मेरी मा मर जी, मपळी मेरी मा मर कई, बाप बच्याठ नहीं मर किया था इतने पैसे भी नहीं कि कफन खरीच को मा का अंतिन संसकार नहीं हुआ तो मा की आत्मा बटकती रहीगी बाबू भगवान तुमारे बच्चियों का महला करेगी इस गरीब दुखिया की मदद करो बाबू सिर्फ दो रुपए भगवान तेरी उमर नमनी करेगी ये ले तबला लो सारंगी ठीकी आज सुबा सुबा इदने पैसे मिल गए आज जोरो का नाटक किया रो रो कर बोला बाबू तेरी मा मर गई है बाबू को तरस आ गया क्या याद करोगे रात की रानी किता ऐश कराती थी अपने माबाप के साथ रहते वे कभी आईश क्रीम खाई थी नहीं न शुकर करो माबाप मर गए तुमानाथ हो गए मेरे पलने पड़ गए आईश क्रीम खाने को तो मिलती है रात की रानी दिने की जै मैं अकेली हूँ मैं भी अकेला हूँ बात यह है उस पार जाना है बीचकार अंधेरा है और अंधेरे से मुझे बहुत तर लगता है तो चलो मेरे साथ आप आप क्या आप शरीफ है ना हाँ हाँ आप शरीफ जरूर होंगे आपके उमर तो मेरे बाप के बराबर है अरे उमर को गोली मारो चलो मेरे साथ चलो देखिये ना इतनी बड़ी हो गई हूँ फिर भी अंधेरे से डरती हूँ मुरे मुझे तो अंधेरा यह अच्छा लगता है अच्छा बहुत अच्छा लगता है ना तो निकालो माल माल अरे इतनी जल्दी क्या है वो तो मिल ही जाएगा अबे ओय चश्मिश माल निकाल 10-20 रुपए जो भी है ने तो शोर मचाऊंगी क्यों तुमने मैरी इज़त पहड दाला नालो माल निकालो माल नालो बचाओ निकालो माल बचाओ और मेरी उमर तो तो तरवे बाप के बराबर है लिटल रागताम तो नहीं है निकाल माला जल्दी से वह आख़ाऊंगी बचाओ ये ले मेरी माँ और छोड़ मेरा पीछा क्या, राद के राने? बोल, कबरस्तान के राजा आज किसे लुटाए? तेरे बाप को ये बाप की बैटी, हराम सादी एक गाली देती है तु कौन सा हनुमान चाली सा पढ़ रहा था? जाच छोगरी समझ के छोड़ दिया अरे जाज़ जाज़ दूद के दात वाले तेरे जैसे बहुत देखें अठारा साल से राज है मेरा इस इलाके पे मेरी जान, इस दिल पे भी तो तेरा ही राज है तो ला राखी बांदू अर जा, ये हाथ राखी के लिए नहीं तुझे आगोश में लेने के लिए है हम थूकती है चटनी पुदीने की बनती है नहीं तो राम कसम धनीये तेरी चटनी बनाके रख देती तो खाले न यूही गरम मसाला डलके गुरू इससे अड़े बेले आख आइसा ही करना होगा करना है कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है अधी भाग ए चौर यह किसके कपड़े पाइना तू अपने डेडी के डेडी अभी तेरा डेडी तुम्हे हो और यह कपड़े मेरे नहीं ममी से पूछे आप समझ गया जीता मैंने फेक्ट्री में ओवर टाइम लगा लगा कर तुम्हें सो रुपए इसलिए दिये थे कि तुम अपने और दीपक के लिए दो तिन जोड़े बना लिए और एक तुम हो कि यह उटपटां खरीद लाएं और वो याद नहीं जब मैंने घर का खर्च काट का सकता इस रुपए तीस पैसे इसलिए आपको दिये थे कि आप अपने लिए नहीं कमीज बना लो और आप है कि मेरे लिए नहीं साड़ी गया है हाँ हाँ याद है और वो दिन याद नहीं जो मैंने कहा था ये जो गजरे हैं ये बहुत खुश्भू वाले हैं इने खरीद ल और अपनी साइकल में नई यूब दलवा लीजे स्टेशन से घर आते आते दो बार पंचर हो जाती है ये आदा ना हाँ हाँ याद है और वो भूल गये जब मैंने कहा था अगर सिगरेट पीकर से हटका सत्ता नासी करना है तो कम से कम फिल्टर वाला सिगरेट पिया करो जो कम नुकसान करता है अरे बाबा फिल्टर वाला सिगरेट ज़रा जैदा महंगा है बिना फिल्टर के पीने से जो पैसा बचता ना इससे तुम्हरे लिए मिलन सुपारी आ जाती है ये तो मैं दस बार सुन चुकी हूँ इसलिए मैंने सुपारी खाना ही छोड़ दिया और आ कुछ से मलाई, मलाई से मक्खन, मक्खन से घी और घी से सेहत से लोहे का काम करने वाले इंसान को फॉलाग बनकर रहना चाहिए याद है ना याद है गीता कभी-कभी सोचता हूँ ये दो वक्त की रोटी के चक्कर में गाउन भी छोड़ा मावाब से दूर यहां शहर में ल जोड़ती देडी ये गरीवी वरी भी छोड़ो और बताओ कि ये टोपी कैसे लगती है गीता ये वुश शर्ट तो समझें अगर ये टोपी खरीदने की क्या ज़रूरत थी सरदर्थ होता है इसलिए तो ये टोपी का एसपरो का पेड़ है फैक्ट्री से ठककर आते हो फिर स्टेशन से घर तक साइकल चलाते है दंगे सर धूप पड़ती तो सर टैथ हो जाता है अरे ये सरदत का ड्रामा तो सिर्फ इसलिए है कि तुम्हारे हाथों से जरा सर की मालिश हो जाती है जूत मत बलो डैडी ममी तो पाऊं दबाती है सर की पॉलिश और जूते की मालिश तो मैं करता हूं क्या ने, ना, ने, सर की मालिश और जूते की पॉलिश बहुत महरवानी आपकी साथ बहुत महरवानी, आप ये महारवानी जिना बॉइलन उठाईए मम्मी से कहो के पहले गाईए गाईए जरा यहां आईए फर्माईए दैडी से कहो बजाईए बजाईए जरा यहां आईए फर्माईए मम्मी से कहो के पहले गाईए गाईए तरह यहां आईए पहले गाईए अची जाईए अच्छा ये बात है तो मैं जाता हूँ कि प्यार का नहुमा है मौजों की रवानी है एक प्यार का नहुमा है मौजों की रवानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का नहुमा है मौजों की रवानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का नहुमा है ला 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 मतलब का आनार जाना है तो पल के जीवन से एक उम्र चुरानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है एक त्यार का नगमा है तो धार है नदिया की मैं तेरा किनारा हूँ तु मेरा सहारा है मैं तेरा सहारा हूँ आखों में समंदर है आशाओं का पानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है तेरा का नगमा है कर दो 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 खाल जाना है बादल है ये कुछ पल का छा कर धल जाना है पर छाय न रह जाती रह जाती निशानिं है जीरदगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का लगमा है लोगों की रवाणी है जीरदगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का लग हो है करतार सेंग तुम अच्छी तरह से जानते हो कि इन सीडियों पे तेजी से पाऊ रखा तो पाऊ फिसला और तुम ये भी जानते हो कि यहां से फिसल कर तुम्हारे तीन साथी मर चुके हैं मालिक अगर सीडिया नहीं बदलता हमें तो अपनी जान की चिंता होनी चाहिए संकर भाई ये मालिक हमारी कोई मांग फूली नहीं करता इसलिए हमने आज यूनियन के दफ्तर में फैसला किया है कि अगर इसने हमारी बोनस और तुनखा की मांग ना मानी तो हमें स्ट्राइक कर देंगे मोचा निका लेंगे और इसकर के बाहर बूखर ताल करेंगे कि एससा हमे आज रात को जड़ देरी मा सो जाल तो तु मेरी कमरे में आजाना अरी सला मश्विरा करेंगे न नएए मैं तुम्हारे कमरे में नहीं आउगी क्यों मुझे डर लगता है अरे किस से पस मैं नहीं आउगी ओहो तो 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 तुम आ जाना मेरी कमरे में और वो मोटी क्या मेरा मतलब मोटी जैसी सुन्दर वोल मटोल तुम्हारी ममी वो ता दूसरे कमरे में सोती है वेरी गुड गुड मगर जग जाये तो वो मेरी मा है वो जाकती नहीं उसे जगाना पड़ता है अच्छा गधे बेज कर सोती है वो भैस क्या बोले? मेरा मतलब माताजी माताजी भरी माताजी अच्छा सुनो शांता रात को अपन मिल रहे हैं पक्का है गुड आप द्विव्द भारती से फिल्म आवारा के कीछ सुन रहे हैं गधू ने तेरी मा को बेज दिया क्या ? मेरा मतलब तेरी मा गधेबेच के सो गई ना गुड कुंडि भी बन वेरी गुड दरवाजा भी बन वेरी गुड खेड़की भी बन वेरी गुड ये राम है और ये रशंता वेरी गुड,आप बैट पर जाओ अरे बैठता हूँ, तू भी तो बैठ, very good, very good, very good, oh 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 कुछ बोलो न, क्या कर रहे हो? क्या बोलू, कैसे बोलू? तुम आज मुझे कुछ सला मचरूरा करने वाले थे न? हां, सुन, तू मुझे प्यार करती है न? बहुत जितना तुम्हारी ममी तुम्हारे ड्याइडी से करती है ममी ड्याइडी से तो खिट करती है प्यार कहा करती है अरे हाँ वो तो है ही भटभटी अच्छ जाने ले यह बता जितना तू अपनी ममी से प्यार करती है उतना उससे भी ज्यादा अच्छा तो फिर देख ओ स्थोरी मेरे लिए अरे तेरे लिए पहन के तो देख चार लिए तेरी मा मानती क्यों नहीं है बस वो नहीं मानती अरे जब लैला मजनू राजी तो क्या करेगा पाजी जब तु अपनी मा के साथ खड़ी होती है न यकीन नहीं आता कि इतनी खुबसूरत लड़की ऐसी बचसूरत मा की बेटी हो सकती शांति लाज अरे शांता मैं खुबसूरत हूं खुबसूरत अरे खुबसूरती तो तेरे पाउं की जूती है डाली सच मुच बड़े सुन्दर है और मजबूत भी लगता है इस केड़ी दो-चार साल तक नहीं घिसने वाली अगर इस तरह इस्थिमाल करोगी तो सारी उमर नहीं घिसने वाली चुबे में डग्ती औरा ममी तू तुम तो अंदर थे मैं जहां हूं अंदर मेरा भूत है चुबे मैं बच्छकल हूं जो नो जो नो जो जो बे इतने पैसे नहीं के कफन खरेच सको अंतिन जन्सकार नहीं हुए तो उनकी आत्मा भटकती रही बाबू सिर्फ दो रुपए ले दो बाबू ए ए बाबू मेरे रुपए उस दिन दो दिये थे वो ले लिये अरे बाबू गरीब के पैसे चीनते शरम नहीं आती गरीब गरीब से जूट और फरेब से रुपए ठक जया है अरे बाबू मेरा बाब मर गया बाबू उस दिन कह रही थी के बाब बच्पन में मर गया मा आज मरी और आज कहती हो के मा बच्पन में मर गयी थी बाप आज मरा है मगर ममाए ठग नहीं तुम पहंदी नो मेरे दोरो मेला ये दोरुपए हराम की नहीं हलाल की कमाई है इन्हें दूंगा मगर किसी जुरूरत मन को अरे जाओ बाबू जाकर किसी मंदिर की किवार खटखटाओ और हाथ जोड़कर भगवान से काओ भगवान किसी की मा मर जायर उसे तुम ये तो रुपए दो अपनी माती सो मर गई फूसरी होती तेरी कसब बाबू के तो रुपए को जाते देख चार है घरीब तो मैं भी हूं अगर तुम जैसे गरीब गरीबों को बदनाम करते हैं ठिकार है रात की रानी तो दिन में ही लुट गई अरे बाबु ठीक है रात आने दो दो के दस ना निकाले तो मेरा नाम भी रात की रानी नहीं हाँ अबशे मजब दर इमत का इमत है मारता मदाद है खुदा इस जबशे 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 चल बचू घर चले मुझ आसुबब फेक्ट्री जल्दी जाना है तुरल वे इस पेर पास देकर ने रहे रहे वर इसको फेक्ट्री तुड़ी जाना है में एब इन तूरे गाद है में एब इसको नहीं है वह बिंडी थोरी वो देखो यह बलत को साथ दिन पूरा होते हैं कलत कोई उत्रेगा ए बाबू आज कौन मरा कोई नहीं तो मेरे पीछे पीछे क्यों आ रहे हैं अंधेरा तो उस पार जाना है दीजकार अंधेरा है और अंधेरे से मैं बहुत डरती हूं देखो ना इतनी बड़ी होगे फिर भी अंधेरे से डरती हूं हूँ हूँ क्या करता है निकालो माल कौन सा माल कौन सा माल आभी बताते हैं ए बाबू शरम नहीं आती एक शरीप लड़की के इज़त पे हाट डालते हूए अरे बाबू जो कुछ जेब में निकालो नहीं तो मैं शोर मचाऊंगी बस्ती वाले साब इकटे हो जाएंगे शोर से मुझे नफरत जरूर है मगर शोर से मैं डरता नहीं बाबू मैं चिलाओंगी लोग आ जाएंगे तुमारी बहुत मरम मत होगी तो चिलाओ अरे दादा को अरे तु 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 ऐसे चिला रहा जैसे तेरी इज़क्ते मैंने हाट डाला हूं मैं कशता हूं चिलाओ मत शोर जाजा बाबा माफ किया है अच्छा मैं ही जाती हूं मैंने तुझे दुबारा इन रास्तों पर देखा तो तेरा मूँ तोड़ दूगा समझे समझी तो फूर्ट फूर्ट क्यों लोग इतने बेशरम हो गए हैं डरते ही नहीं और आजकल कोई भीग भी तो नहीं देता कल से उठाओ अपना तबला सारंगी बजा और खाओ समझे जीजी इसारंगी नहीं है वाईली नहीं है जरसा उसको छुओ तो उसने हाई उसने मचा दिया शौर मैंने समझा था के चल जाएगा जो मैंने समझा था के उंगी बातिया जरसा उसको छुओ तो उसने हाई उसने मचा दिया शौर रूप के थेंदे च्छा में अर्मानों के गां में लगा हुआ था मिलारे ताही मिदा के लारे मारी आँ गया भा ना उसने की दस दस ना मैंने की बस और फिर जैंसे ही जरा सा उसका ठुआ को उसने खाय उसने मचा दिया दिया दुआक ज स्फोप अ dal कि बाथ कि यादिए! ओ जीयो रामी जीयो था फिकादा फिकादा बोला जा ना उसने की दस तस ना मैने की बस और फिर जैसे ही जरा सा उसका छुआ तो उसने खाई उसने मचा दिया शौर को इचे ना मर बें हाथ दोनों जोड़े के बोला रातिक दाने मानले मुझका जाने दिया फूल दिया फूल गई फूल ना मैने की दस तस ना उसने की बस बस और फिर जैसे ही जरा सा उसने खुआ तो मैने हां मेने मचादी अशौ। जरासा फूस ने चुओ तप मेने हां मेने मचादी अशौ। आ मा बाभू पैसे… बाभू लोग दस पैसा, वीस पैसा जो भी तुम से बन पढ़े देते जाओ उपडापट बाभू लोग हां बाभू हां बाभू बाभू सब्सक्राइब नाच नाच अरे कड़के फकीरों हराम खोर गाना सुनने खड़े हो गए पैसे देते वक्त जेब भटती है अरे नाच नाच के मेरा पै तूट गया और गागा के मेरा गला तब लगते मेरा हाथ और शरंगी से मेरी उंगली अरे चुप रहो, सिर्फ तीस पैसे मिले हैं और ये घागरा चोली का किराई ही दो रुपे, अब मैं क्या करूँ? आए तेरा जनादा ने शांतिला क्या है खांता दी वहाँ है? मर गई शांता मर गई? क्या वो बिमार है? अरे नहीं, वो तंबक शांतिलाल के नाथ भाग गई ये कटल इखे रखा क्या लिखा इस कटमे लिखा है मैंने शांतिलाल को अपना भगवान मान लिया है उस गदे को भगवान मान लिया है हम दोनों शादी करके कही और जाबशेंगे बाबाजी का दरह ना कही और जाबशेंगे मेरी उमर अब 19 साल की है मैं खुद मुक्ता क्यों हुए 19 साल की मैंने कब मलब जिया था कि शांति नाब करो मगर शांता की मा तुमने तो चाल वालों को चिला कर कहा था कि मैं अपनी पेटी को कुए में फेंग कि अपनी बीची की जिदेगी मी परबाज करती आए हाँ अय है अशाबाज को देगे ते ती पूं कु तरे मस तो फूल लाया हाहा हाँ अय ही अरे थो बएशन और भूज़ों भूज़ों पोशन यह लोग मैं यह लोगू यह लूब 20 रूपह कर एक नया रिकॉर्ड काईं किया है और हजार रुपे का इनाम जीता है दोस्तों जो आदमी इस रिकार को तोड़ेगा दो हजार रुपे का इनाम जीतेगा दनी माल तो असली है न अरे वापर के तो देख अब तो ये रोज का दंदा हो गया एक उड़िया देजी और हजार बना लिए अगर ये अफिम और गांजे का दंदा पहले से शुरू कर लिया होता अब तक तो लखपती बन चुके होते गुरू एक बात तो बता दो ये माल निकालते कहां से हो कहां दबा रखा है अगर ये सारे गुर तुम्हे बतला दिये तो मुझे गुरू कौन कहगा लेकिन गुरू इस माल में हमारा भी तो हिस्सा है हम भी तो मुझ पे भरोसा नहीं है अरांदे गुरू मुझे माफ कर दो आइंदा ऐसा नहीं होगा ठीक है चलब ए रात के राने बोल कबरस्तान के राजा राज तो आजा क्यों घर में कोई मर गया है क्या अरे घर तो घर वाली से होता है मा बेहन से भी होता है समझे अरे दो टके की छोकरी जरा देख सौसों की पत्ते देख आगे बढ़ा ना पत्तों के साथ तुझे भी उड़ा दूंगी समझा गुरू यह लॉम्री जब देखो तुम्हारा कच्रा करती रहती है अब तो तुम्हें गुरू कहते हुए भी हमें शर्म आती है हाँ गुरू मर्दों पर तो बात बात पर हाथ चलाते हो मगर इस लॉंडिया के आगे जबान भी नहीं चलती कैसे चलेगी आज तु नहीं बच सकती देख आके बड़ा तुम मुह तोड़ दूंगी आज तुम्हार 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 काम सुआ पर बसुम्हार अगर तुम दोग ने इसको हाथ भी लगाए ना तो खान भी मैदाने जंग में कूथ पलेगा और तुमान अड़ी पसी थोड़ देगा फिक अड़ी पीछ अड़ता है जहाँ चुरो हो जाए हो, हाँ! हुई लाल अड़ी बाइ अजिंग है जाए भाए ठी Kris 19 evidence ठ्सक्षा जए को खॉर उसक्षा एह हॉचा lug Enfin 5 न्करे भीपयर हॉचाइ पुलिस बुला के दोनों को अंदर करवादूंगा जाओ। वाल बादमाशो! की बुपला तन भीच्पनीया, वाय है? तुमारा अम्सा देडने का चंचे, जयानमे तुमारा? तुमारा, वालत कवाम के? तुमारा वालत कवाम क्या? आ तुमारा दीपसी तोल्देगा, एक्पाय! कुष्टी में हलनो ते! मर उसोई, मर उसोई, मर उसोई कार दिया जाए, के छोड़ दिया जाए, पोल तेरे साथ काई जाला, काई जाला, अरे क्या हुआ, गुंगा है क्या, तो फिर मैं कैसे समझू समझ गया, समझ गया, मार पीट होता है, किदर, किदर, रिदलो कर चला ओए गगरा पलतन, पिचु जा, उसरा देखते केसे लगते है, उसरा नीचू, पिचू, उपर, उपर अइ शरम नी आते होई, शरम नी आते होई ओधेर बस शीगर उठे होई आते होई आते होई आते होई आते होई आते होई वेला घरकरिव आते होई आते होई आते होई इन्न लिल्लाहि वे इन्न लाहि राजू योर अनर, मुल्जमा जिसका नाम हिराथ की राणी है आप समझ सकते हैं कि उसका चाल चलन क्या होगा ये नाम मेरे माबाप ने नहीं रखा तो फिर किस ने रखा कबरस्तान के राजा लोगोंने कौन सा कबरस्तान वो दुनिया जहां मेरी माँ मुझे जनम दे कर गायब हो गयी वो समाज जहां मेरा बाप बनके कोई मेरे सामने नहीं आया तो इस दुनिया से बद्दा लेने के लिए तुमने अपना नाम रात की राणी रख लिया कहा ना मैंने नहीं कबरस्तान के राजा ने आज तक तुम अपना पेट कैसे पालती रहीं कभी रोटी से कभी डबल रोटी यह सब कुछ कहां से लाती दुकान से दुकानदार तो पैसे लेकर यह नाई देता है वो भी रोकड़े नकट पैसे कहां सलाती आ जाते यह क्यों नहीं कहती के रात की राणी दिर में भीक मांगती और रात की राणी बनकर काले कारनामे करती काला कोट पहनकर काली-काली गाली मत दो सरकार आड़ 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 अगर आड़ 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 अज़ ग़ें वो यह शंकरा यह राणी बड़ा जगा दुनिया में क्यों रूपी नीए और देखो सब उपर वलों किदर मौजूद है वह तो शड़की के वास्त बड़ा सखत परेशन सोचा सब उपर वालोगी तू रही तो इस दिर आके दुआ आप मांगेगा ओज शंकर यह तिर बस कितनों रुपी होगे तो चार रुपए होगे तेरा ड़क खान में कितना रुपी होगे तेन सो रुपए देगा क्यों सब्सक्राइब कियो किस लिए तुछ को याद नियुए वह तो आप पनो कि अधाने निया है अम जाएगा ओदेगने तुछ को तुछ को तो मालू बिना मेरा की शाधी नहीं हो तो बच्चे काँ से पैदागा अलाम यह ने बना बना तेयार सुदा बिटे फेज दिया ओए खान अगर मैं बरी हो गई तो तेरी रखम सूथ के साथ वापस कर दो ओए इदूरा ओए इदूरा इदूरा ओए आम कोई सूथ हो रहे हैं यह खान सूथ खोर नहीं है खान पहले शरफ वादबी ही था अब बाप बनने का कूशिश करते हैं नहीं नहीं शादी हो यह क्या पहले तो बरी हो जाब पीर बताएगा ए ए कबरस्तान के राजा जाओ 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 जेल में तीन साल जट की पीसो बरी हो गई खान सरकारी वकीर तो कह रहा था कि मैं पुरी हूं मगार जट साप ने मुझे बरी कर दिया जुसको जो काम दिया जाता है वो वो ही काम करता है बेटी बेटी वो जुआ हमने तुमको बोलता ना कि हम पाप बनने का कोशिश करते बोलो, अब तुम हमारा बेटी बनेगा ना बोलो, बनेगा ना खान बादशा, तुम मुसल्मान है और लोग कहते हैं मेरे माबाप मुझे मंदिर के सीडियों पर छोड़ गया थे वैसे आज मेरा कोई मजभ नहीं, कोई धर्म नहीं मागर ये दोनो तबला सारंगी हैं न, ये दोनो हिंदू के उलाद हैं ओए, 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 ये बच्चों लोग भी तो हमारा साथ रहेगा न सोच लो, खान बार-बार सोचना तो चुआ लोग काम है, बटान आदमी एक बार सोचते हैं और जो सुचते हैं वो करते सच कह रहा है, ओपदा के कसम, तुम पार-बार पुछेगा तो हमारा दिल को जखम लग जाएगा ओए, तु रोते हैं, ओए, भटान का बेटी वके रोते हैं, न, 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 न राक्किरानी नि सिर्फ शैतान देखे थे, आच इंसान देगा, तो आसू निकल आएगा ओचए, ओचए, बड़ बबब, रोने नहीं, तु रोएगी तो आमारा पी आसी निकल जाएगा फिर पढ़ान की बेटी नहीं रोती, तो पढ़ान क्यों रोने लगा अधागे मेरे दुश्मन जद सामने तो मुझे बाधद बामुलाजा होशियार कर दिया है बरी कर दिया जब मैंने पूछा के जेल से भागाई तो सिर्फ इतना कह दिया होता के बरी हो गई बरी की बुरी खबर सुनाने के लिए इतने लंबे चौड़े भाशन की क्या दुरूरत थी बरी की खबर बुरी है क्यों अब रात की रानी दिन देखेगी ना रात राज चलते लोगों को दुखी करेगी जब दुखी थी दुख गयती थी अब तो सुखी हूं सुख बांटूंगी लोट्री लग गई हाँ ज्यानते हो लोट्री में मुझे क्या इना मिला क्या एक बाप हाँ तेरी लोट्री की टिकट महराष्टा स्टेट की थी हरयाना की मदरास की पंजाब की कौनसा अप्रांतर जान लोट्रियों में बाप मिलने लगे हैं भगवान स्टेट हाँ भगवान ने एक अल्ला का बंदा मेरा बाब बना कर भेज़ दिया यह समाज़ लो कि अल्ला ने भगवान का बंदी को हमारा बेटी बना कर बेज़ दिया है ओ शंकरा ओ शंकरा यहरा अब यह रात की रानी नहीं होए अब यह हमारा बेटी है बेटी बाबा तुमने तुम्हेरा कोई नाम ही नहीं रख़ा छोटों का नाम तबला सरंगी है बड़ी का बाजा गाजा रख़ो ए बाबू अपना मू संभाल कर बात करो समझे हो नहीं कहते हैं जबान संभाल कर बात करो है तू मुझे बोलना भी सिखाएगा अगर रात की रानी पसंद नहीं तो रात की कोमारो गोली रानी रख तो वह रानी बेटी वह इसका बात में तो दम है बात में ही नहीं नाम में भी दम है बात ही में नहीं नाम में भी कहने की क्या जुरूरत थी सिर्फ इतना कह दिया होता कि दम है दम समझें बाबा ये खुद तो बहुत बोलता है दूसरों को टोपता है वह बेटी ये ऐसा क्यों करता है वो एक दिन तुझ को मालूम हो जाएगा ए नो टंकी ए विक्टरिया क्या ओरी तुने मुझे पथर मारा मैंने तो डिबे को मारा था बीच में गाड़ी का डिबबा आ गया मैं गाड़ी का डबा हूँ माल गाड़ी का ठैर तो सही विक्टरिया भाई मेरा निशन अच्छा नहीं है यह पत्थर चल गया ना हो सकता है तुम्हारी आंख फूट जाए सम्हालना सम्हालना पट्टी भागे मिस्टर शंकर आप यह गलत समझ बैठे थे कि इसकी आवाज जाने का कारण वो भयानक सद्मा था धीरे धीरे बोलने लगेगा और अपने आप इसकी आवाज वापस आजाएगी आपने इसी उमीद पर बहुत बख्त परबाद कर दिया ऐसी बात नहीं डॉक्टर साब मैं अपनी हैसियत से बढ़कर इसके इलाज के चक्कर में रहा डॉक्टर पर डॉक्टर बदलता रहा डॉक्टर बदलना अकरमंदी नहीं कौन सी बीमारी के लिए कौनसा डॉक्टर ठीक है यह जानना जरूरी है खेर छोड़िये, हमने जो X-ray लिये थे, उसे साफ मालूम होता है कि रेल की पर गिरने से इसके गले पर जो चोट लगी, उससे इसका वोकल कॉर्ड खराब हो गया है, जो आपरेशन सा ठीक हो जाएगा ये फिर बोलेगा ना, डॉक्टर साब? आपकोर्स, ये तो मैं आप से पहले भी कह चुका हूँ गुस्ताखी माफ डॉक्टर साब, आपरेशन के लिए कितने रुपाओं को बंदवस्त होना चाहिए? ओ, दवाई, आपरेशन फीज, कमरा, नर्सेज, सब मिलाकर यही कोई देर दो हजार रुपाई लग जाएगे डॉक्टर साब, अगले महेने इसकी इम्ताहन है, अगर आपरेशन इम्ताहन के बाद हो सकता हो तो इसका साल भी बच जाएगा और सच्पाद तो यह डॉक्टर साथ तब तक मैं रुपाउं का बंदवस्त भी कर लूँगा कोई हर्द नहीं, लेकिन इससे ज्यदा वक्त लगाना अक्रमंदी नहीं होगी साथियो, बोनस तो बोनस, यहां तो तनखा भी ढूबने लगी मालिक ने आज तक हमारी कोई मांग नहीं मानी हम उसके लिए दिन राद खून जलाकर उसका घर मरते हैं और हमारे बच्चे भूके मरते हैं जो मालिक मजदूर का हक मारे, वो समाजवाद के रास्ते में रुकावट है, पथ्थर है यूनियन ने इन सब बातों को जान में रखते हुए ये फैसला किया है कि कल से यहां काम बन और उसके साथ ही साथ मालिक के घर के बाहर चार आदवी भूकर डाल करेंगे करतार सेंग, गामलाल, मैं, और शंकर जब तक मालिक हमारा हक नहीं मानता, हम लोग तब तक मोर से विटबिटे राएंगे मद्दूर यूनियन, किल्दाबाद, हमारे साथी, किल्दाबाद, मद्दूरों का हक किनने वाला, मिद्दाबाद ना ये खाना खाएंगे, ना पानी पिएंगे, कब तक, दिन तो इसका नारे बाजी में कट चाहेगा, रात आने दो, फिर देखना धैत तेरी की, सारी सारी रात इसी चकर में कट जाती है, कब नल में पानी है और कब ये मठता होगे, लेकिन जब देखो, इन नल सूखे का सूखा, अरी इस बार तो सावन का महीना ही सूखा है, तू नल की बात करती है, अगर पानी होता तो तीन महीने से हम यहां बेकार क्यों बैठते और ये मकान कब का बन चुका होता मगर तु फिकर ना कर एक दो दिन में पानी जरूर बर्सेगा देखा शंकर भाई प्यासे गए और पानी आया इसे कहते हैं किस जरूर्ज जब पानी बर्सेगा तो उनका क्या होगा जिनके सर पे छट भी नहीं पानी बर्से तो मुसीबत ना बर्से तो मुसीबत वहाँ दो वहाँ जोर्श इसे हलका सा बुखार है और बुखार में प्यास लगती है इसे दिन से सर में दर्था खबराओ नहीं ठीक हो जाएगा शेर है शेर मेरा यार रामलाल तुम्हें बुखार है मुनासिब समझो तो हस्पताल चले जाओ तुमने कहा था कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होंगी हम मोर्चे पर डटे रहें लेकिन तुम्हें बुखार ज्यादा है रामलाल बुखार में भूग तो लगती ही नहीं सिर्फ प्यास लगती है और वो भी अपने हाप भुच जाएगी उसे तो भुखार है तेरे भापको तो नहीं उसे तो भुख लगी होगी देख इस टूप पर में रोटी है तो जाकर चुपचाब उसके पास रखते ना भुख लगेगी तो खालेगा कौन देखता है जाएबो आओ नीपक सहाब टोपी हाँ हुख लगेड़ ऑबजी तो पी में रोटी लाई रे भुख लगेता खाना ऑबजी अब बुख लगेता खाना अब आदमी कुछ आदर्स लेके लड़ेगा अपना से फूट लगती है ना प्यास उसे तु प्यास लगे है वो बिमार है तुम कुछ नहीं खाओगे तो तुम भी बिमार हो जाओगे सायदा खाने से आदमी बिमार होता है भूख से नहीं बात मिदम है है ना तो येलो रोटी और फुटो फुटती हूँ बाबा देखो ना इसके भाले का सोचा फिर इसने डाट दिया वेटी आदमी उसी को डाटता है जिस पर अपना हथ समझता है बाबा तुम्हारे बात में भी दम है आज तो रोटी कहीं की चुक्ना मिलाएगी तुम लोग खालो और पानी पी के सो जावेगे आज तो पानी जरूर बरसेगा और मज़ा आएगा वेलो ही अपना खालो कि अबस्कैस्याइग 0 5 बंचड़ कर दो से नहां तो कुछ को नहां तो समय एक राया हो जो है रे जुड़ मार बात्त का समय जो है टुड़ कि एक हाल ज़से बाया हुआ प्रोंग। पानी रे पानी पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें भी नादा लगे उस जैसा पानी रे पानी तेरा रंग कैसा जिसमें भी नादा लगे उस जैसा पानी रे पानी ओ पानी पानी रे पानी इस दुनिया में जीने वाले ऐसे भी है जीते रूखी सूखी खाते हैं और ठंडा पानी पीते इस दुनिया में जीने वाले ऐसे भी है जीते रूखी सूखी खाते हैं और ठंडा पानी पीते तेरे एकी घूर्च मिलता जन्नत सारा पानी रे पानी तेरा रंग ऐसा भूक एकी भूक और प्यास जैसा पानी रे पानी ओ पानी पानी रे पानी गंगा से जब मिले तो बनी ता जन्गा जल तु पावन बादल से तु मिले तुरिंजिंगिंजिंबर से सावन सावन आया, सावन आया, सावन आया, सावन आया, जिल जिस पर सिल पानी, आग ओढ़ कर, आग पहन कर, जिली जाए जहानी कहीं पर देखो छत टबक भीजी ना हुआ हराम, पानी रे पानी मेरा रंग ऐसा, दुनिया भनाने वाले रब जैसा, पानी रे पानी, ओ पानी रे पानी रे पानी वैसे तो हर रंग में तेरा जलवा रंग जमाई जब तू फिरे उमीदों पर तेरा रंग समझ ना आए खली ठिले तो छत आजाए पत जड़ का पोगाँ पानी रखानी ते आनंग पैसा, सो साल जीने की उमीदों जैसा जान पानी भानी ते पानी पानी रे पानी मुझे आप लोगों की शर्ते मन्जूर है, आप लोग परसों से फेक्टरी में अपना काम शुरू कर दें, आप लोगों की तनखावी बना दी जाएगी और बोनस भी मिलेगा ताला, ताला ही नहीं, निलानी का नोटेस, सील, चलो यूनिल के दफ्तर, सब वहीं गए हैं, मगर यह सब अचानक कैसे हो गया, अचानक नहीं, शंकर भाई, अदालत से आदमी आए, और फेक्टरी बंद कर गए, सर्माएदार मालिक ने मजदूर को फिर धोका दिया, धोका, किस ने किस को धोका दिया, मैंने आपको धोका दिया, या मुझे मेरे नसीब ने, ये फेक्टरी पर निलामी का इस्ताहर लग चुका है, मेरी इज़त है, वो अब निलाम हो जाएगी, लेकिन ये सब कुछ हुआ कैसे, ये फेक्टरी माल बनाती, माल बिकता, मगर कहीं रकम रूप जाते, कहीं भाव गिर जाता, आपकी तंखा और निया माल लाने के लिए, मैं रुपया सूद पर लेता, उधार का रुपया, उस पर सूद, और उपर से ये हरताल, इन सब बातों ने, इस ठेक्टरी पर निलामी का इस्ताहर लग वा दिया, दोस्त, समाजवाद के रास्ते का पत्थर, रास्ते की दीवार मालिक ने, बलके मालिक और मजदूर का बे-माइनी छगड़ा है। सहाब, फैक्टरी तो मजदूर का मंदिर है। दोस्त, अगर आप लोग मेरा साथ दे, तो ये मंदिर निलाम होने से बच सकता है। सहाब मजदूर भूको मर जाएगा, लेकिन अपने माथे पर ये कलंका ठीका ना लगने देगा, के उसकी फैक्टी दिलाम हो गई। चलो, की दूर? हमारे साथ। अगर हम तुमको मारेगा, तो तुमारा हिलाका में मारेगा। शेर खान, तुम किसी शेक्चिली से कम नहीं हो। अगर शेर खान, अगर खैरीत चाते हो तो चुपचाप हमारे साथ चले चलो ओया हमारा खैरीत का तुमका बहुत फिक्र हो तो चलो सही दूर के दूर इदार चलो खान, हमारा साथी जेल में है। वो, कबरिस्तान का राजा, तीन साल का वास्ते है। हमने उसके रहाए के लिए बड़ी अदालत में अपील की है। वो, बड़ा अदालत का जज़ तो अल्लाम है हुए। उस कबरिस्तान का पाश्यको बाफ नहीं करेगा। खान, अगर वो बली नहीं हुआ तो जानते हो क्या होगा। वे, वो क्या होगा हुए। खान! वे, गाराम क्यों होता हुए। खान! और उसे तुम्हारा क्या वास्त है। उसके पास मेरा माल दबा हुआ है, खान! पूछने पर बताता नहीं। कहता है, पहले मुझे जेल से छुड़ाओ। फिर तुम्हारा माल तुम्हे दूँगा। माल? कुन से माल हुए। अफीम, गांजा। और गंजे। खान! वह तु कहा जे बेचते हुए? अड़ीदू! खान! वह तुम्हें भीम, भीम अपना। खान! मेरा रुपया पनाख गवा है! मेरा धंदा बंद हो गया है, खान! ओुए, भुछवा थोषूश के बाते है, ठीकी, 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 ठीकी. मैं तुम्हा अधकल अदालत में जिर्व गवागा। शाबाज, खान, हम तुम्हें भी हिस्टा देगा। हम उदर जाके बोलेगा कह जचाप। आपने उसकाबरास्तान का बाश्चा को सिर्फ तीन साल का सजा दी है अब महरबानी करके उसको जरा तेरा साल का सजा दे दो क्योंकि ये गांड्या भी बेचते और ये फीम भी बेचते सजा बड़ान करना सजब फीम है अब भोल खॉंटे का नहीं उटके तुमको मारेगा आगका मारेगा अगमारेगा है आग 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 काओ गुक्राइब बलतन तुम नाकव बनकर वही दूर कलाओ जाए काओ काओ को तेख लटली मैं तो इस पठे को कुवे में फेख दिया जाएगा कि अपने जगह से हिला पर इस बंदर को कुऊं प्रेग देना अल खान अदालत में अपना बायान बदेगा कर नहीं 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 कि आप कि कि पर इस तर्फ्षिसे आपयाद कुए में अई किया प्रेग देग हाँ जो को सका हिस से तब तक हो थे तो जब तक रिसकी नहीं नडीब जाए जेल खान अब भी मन जाओ, क्यो मत को धावद दे रहे हो? सबकादो इसे खान सबकादो इसे जाओ सब्सक्राइब सब्सक्राइब जाओ सब्सक्राइब जाओ क्या जाओ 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 अदालत में भयान भटलेगा कि नहीं? जाओ जाओ आपी मौन जाओ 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 खाड़ी ते रिटाटी खावान अपिमान्जा खावान कर विर दो ahí जब दो तो झाज जो रहे रहे ये लुडित कर दो कर दो आपन पर रग अपन के जया है कर दो, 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 क तेरे खान अंकल के लिए है शंकरा वे शंकरा ना बाबा मुझे बचाते ना उनके जान पे बनती मैं ही इस मुसीबत की जान हूँ हाँ अब देखो ना ना मैं खान को बचाता ना खुन देता अरे ना खुन देते ना बचाते तो बाबा मरना जाते अगर खान तुम्हे ना बचाता ना तुम भी मर गी होती लग गई होती फांसी अब तक मरे मेरे दुशमन क्यों मेरा बुरा सोचती हो तुम मेरे दुशमन तोड़ी हो तो फिर तुम तुम तो बाबा के जिगर हो हो ना हो ना पान इंतजार कर रहा है खाना बनाओ खाना खाना मेरे बनाओ सोचता हूँ खान दो चार दिन के लिए गाउं हो हूँ गाउं गाउं मादी के बाद है इसे स्कूल से चुट्टियां और मुझे फेक्ट्री से यहां बेकारी में आयके जो खाना उतना तो गाउं के आने जाने का किराया है मैं यूनियन के दफ्तर से इजादत ले आया हूँ मैं खान की बेहन हूँ भाईया यह मत भूलो मैं तुम्हें हर सले राखी भेशती हूँ और तुम्हें मुझे राटी पेशती हूँ oh तीक अभी तुमिझकको पहले यह बता कि सशराल सावाब से कभी आयो दू मैं तो अभी यह रहती हूँ भाईया वो क्या बात है, वो बात है, इसके पत्ति का वहां कामकाज नहीं है, यहां खेतों की रखवाली मेरा हाथ बटाता है, खेतों के मालिक को एक तंखा में दो माली मिल गए, से दो पांच रपए जादा ही दे जेता है, ठीक है, ठीक है, टाला जी मस्ता मजिया, मस्ता मजिया, अ किसी को तो सोचना चाहिए एक बात और याद रख ले खान अगर मैं घर से अमीर नहीं तो फकीर भी नहीं मैट्रिक पास की है खान मैंने मैट्रिक हाँ तीक है तीक है दमाद बश्य ठीक है अब तोड़ा सकुछ तूख दे अश्या बश्या बश्या है और यहां घर की हालत मैं जानता हूँ खेतों की रखवाली से बापू को क्या मिलता है तो वक्त की रोटी फिर अब तो कमलेश और बनवारी भी आ गये है देख देख की मा के जेवर है मेरे बास मोह ले जा उन्हें बहुत पहले ले गया होता मा अगर यही सोच के रुख जाता कि वही बात होगी न तो उसके मरने के बाद उसके जेवर पेश दिये दीपक के लिए खुद कुछ ना कर सका जेवर पेशने से तुझे दुख होगा लेकिन इतना सोच जब दीपक अच्छा हो जाएगा बोहलने लगेगा तो सबसे ज्यादा सुख पहू की आत्मा को है ना इस पर ले जाओंगा जेवर सुनो जी क्या है वो जेवर मुझे वापस कर दो जेवर हाँ आज भाईया मा से कह रहे थे कि वो गीता भावी की जेवर बेच के उन पर से दीपक का इलाज करवाएंगे वो उने अब बेचने की सोच रहे जिने मैं कब कब बेच चुका हूँ राम ए राम राम क्या करती है तुने मुझे जेवर धंदे के लिए दिये थे ना धंदा मंदा है जिस दिन चंगा हो जाएगा जेवर वापस ले आऊँगा मैट्रिक पासू मैट्रिक कमो बेची फिर से सोचो तुमारे हाथ में मैंने जेवर देते हुए कहा था बेची इने संभाल के रख लो ये दीपक की मा की निशानी है और तुमने इसी संदूग में तो रखे थे तो फिर ये संदूग खा गया होगा या मैं कमलेश कि आगे चला के लिए बोला करते है और नहीं तो क्या ये खोड सब मेरे तक्दीर का है क्यों बेटा दिप्पू कैसा है रे काले रंग की मुसमी देखी तो उमने कभी देखोगे गोल गोल काली काली आप बेटा आजा जा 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 उस टोकरी में देखा बेटा ये जहरीला साफ काटेगा बाद में मरोगे पहले अरे गुंगे साले बोल तो सकता नहीं चिलाएगा क्या करना हम Hier हुश हा जा जा हुश हा हुश हा HOW फिल्ड़, लुझा ओरॉड़, लुझा विल्वाए, लुट इटे मुणा करे पाता है, विल्ड़, लुझा ओरॉड़! है कि अगल तरे तक अग दो आपव तक कर दो सब्सक्राइब है किस्क्राइब भूम पेज़े है कि टेफैंड 맞 वर जेद इक है दीपक साहब केल का मजा रहा है एल लो को खेल बेटा कि तुवारी दिंदे कि अगरी खेल है मेरे बेटा ना रहे बांच ना बजे बांसुरी अरे दिपक यह यह क्या हुआ तुझे अरे क्या हुआ क्या हुआ इसे कुछ नहीं तो यह खून कैसे निकला मैंने कहा ना कुछ नहीं यह खुद गिर गया या तुमने इसे गिराया बलती क्यों नहीं यह नहीं गिरा गिरा तो कोई और है कौन गन्मारी हाँ मैं बड़ा सा यह कमरा बड़े बड़े तुम और इसमें छोटे छोटे दो सांप चोटा सांप जैदा जहरीला होता है ना मैं मैंने क्या किया तुमने कुछ नहीं किया मैं भी कुछ नहीं करूंगा करेंगे तो यह सांप इने मैं तुम्हारी आखों पे छोड़ दूगा वगर क्यों ना रहे बास ना बजे बासुरी वह तो दीपक से मैं मजा कर रहा था मैं मजाद नहीं करता जेवर तो हमारे पास नहीं है वो तो मेरी माने बेज़ दी तुम्हें वो जेवर किस ने दिय थे बनवारी ने बनवारी तुम्हें मेरी पत्ती कमली ने वह बेटा खाली टोक्री लेकर हमें दमकाने चले आए कमीने निगजा यहां से जो जो चौड़ तो मुझे नाइक दो भाया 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 अकर हुआ क्या है अगर इसकी चल गए होती ना तो आज मर गया होता थी पाक इसने उसे सांपों के मुँ में डाल दिया नहीं नहीं इसलिए कि इससे कोई जेवर ना मांग सके जेवर कौन से जेवर वह जेवर जो मैंने मा को दिये माने तुम है और तुमने इसे और इस वासना के मारे हुए ने एक देवी के गहने एक वास्या के लिमता है नहीं ये चूट है ऐसा नहीं हो सकता मगर ऐसा हूआ ना और इसकी जड़्तों तुम वही हो ना इसने कहा था मा तुमने मुझे जूटा इल्जाम लगाया है की तुमने रहा, वही हो ना, जिसकी डोली विदा करके, मैं कई दिन रोता रहा, वही हो, जिसने अपनी माँ को धोका दिया, अपनी भावी के अमानस से चल किया, अपने भावी के विश्वास का गला खूरती है, चलू, इस बच्चलन बनवारी के लिए, बनवारी, अगर, अगर मुझ से सच सच बोल देते न, तो मैं तुम से हाथ जोड के काहता बनवारी, बरबादी के रास्ते से लौटाओ, अपने साथ साथ मेरी बाहन की जिन्दगी तबाहना करो, इसके बदले में, मैं मेहनत मजदूरी करके, तुमें सारी जिन्दगी खुश रखता, दिपक क मैं कहीं से भीक मांग कर उपया ले आता, उसका इलाज हो जाता, मगर भूल के भी, कभी तुम से जेवर ना मांगता, हाँ मैं इस लाइक नहीं कि तुम से माफी भी मांग सकूँ बहिया अगर मेरे नसीब में ऐसा ही पती लिखा था तो भगवान ने मुझे तुम जैसे भाई की बहन क्यों बनाया बहिया ओ बच्छो लोग, चूले इस लोई, बूल जो कुछ किया है अला मियों जो कुछ करते हैं बेतरी के वास्ते करता है अब जो कुछ किया है अपने खाविन के वास्ते किया है और इसना उसने जो कुछ किया है इसका बुराधत के वास्ते किया है अब जोना बनवारी लाल, अगर तू हम तोनों का बेन का खाविन नी होता ना तुम्हे तेरा डी पस दी तोल देता तेरा टूखला टूखला कर देता अब आखरी मर्तबा समझ ले अगर तू अपने बाद के अशली पुत रहना तो जिन्दगी में नेका अदमी बंद कर देका जा जा कि तेल मलेश करा अबेन अगर में इस बाद के किसी को खबर मत करना माजी को बेनी औलाणा जी को बेनी उनको तकलीफ होगा जिसे सुनो नहों उसे सुनो मुझे तुम से कुछ काइना है मेरा नाम राणी है राणी मैंने तुम्हे हमेश्या बुरा भला कहा आज फिर कहोगे आज माफी मांगता हूँ अगर तुम नहोती ना तो मेरी जिन्दगी में अंधेरा चा गया होता मैं तुम्हारी जीवन की रोश्णी हूँ रोश्णी तो दीपक से है अगर हाँ, अगर आज तुम ना होती है तो दीपक ना होता हूँ पेटा, यूँ संसार से मूह नहीं मोडा करते अभी तरी उमरी क्या है अगर तुशादी कर ले तो दीपक को एक मा मिल जाए मा का प्यार देने की खाहिश में ऐसा नहो कि दीपक बाप के प्यार से भी हाद धो बैठे तक तीर कदम कदम पर नहीं लूटती धोका तो दे सकती है मा बाप की तपस्य और पूजा का भर निराशा ही नहीं देखा ना आज दीपक सांपो में खिर गया वो कुछ बोलना सका यह तो अच्छा हुआ रानी ने उसे आकर बचा लिया दीपक की देखभाल के लिए उसे एक मा की जरूरत है मा दीपक की आवाज सुनने के लावा मेरी और कोई खायश नहीं वो बोलने लगे उसकी आवाज वापस आजाए तो वही करूंगा जो तुम कहोगी ओ शंगरा ठीक बात बोलते है मा जी वो तकुल के बात बोलते है आज बोलतूं पेटी शंकरा ने मा जी से वादा किया आज खान भी अपने पेटी से वादा करते है आज कि जब मा जी उसे शादी को हुकम देगा ना तो साथ में भी बात बोलेगा शंकरा तेरा शादी से रफ्रानी मुल्च शेर खान से होगा में मादी के बस बुल्किया, तो कुछेना जगन पे दो तारे तक्रा, तक्रा पर तोनों बिस्पाए चांज ने सुनगी उनकी बात, जा बैठा बादल के साथ सुन बादल में ले अंगिडाई, गुंद गुंद में बाप फैलाई जगन की बात धर्थी पे आई, गली ने सुन ली, सुनी, सुनाया गली ने फूल को बेद बचाया, भूल ने गुल-गुल को समझाया गुल-गुल ने भवरा बुलवाया, भवरा गुन-गुन करता आया मैंने जोक के उसे सुनाया, सुनाया, सुनाया बनके दुधनियो, आज चली हूँ मैं साजन के गौरे शहनायी बचे ना बचे शहनायी बचे ना बचे शहनायी बचे ना बचे हुआ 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 है ना कोई मुझ को खजरा डाले ना कोई मांसबारे ना चाहाँ मैकषे दोजे ना कोई मेरे दाहे रोके ना कोई मुझे पुखाबारे बनके दुनिया आज चले हूँ मैं ताजन के बाठी शहनाई बजे ना बजे मुन्ना मन्नी ना मन्नी घोड़ी सजे ना सजे हर दोली उठे ना उठे मेहन्दी लगे ना लगे ना मैं चाहू जिंदिया शिंदिया ना मैं तारे शारे तर्दक थी जो खुसे शुषे अगए जम से प्यारे बन के दुरुनिया आज चले हूं मैं साजन के गवाशे शहनाई बजे ना बजे शहनाई बजे ना बजे शहनाई बजे ना बजे अब तक ताला लगा हुआ है यूनियन का दफ्तर भी गया था खान आला वैसे का वैसी है कुछ समय में याता खान और क्या समय में याता है मेरे घर में अगर चूला ना भी जला तो मैं तेरे हां रोटी खालूँगा मगर दीपक का ओपरेशन दुरूरर ओगा ये ले ये ले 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 रुपिया ये रुपए कांसे या बंक खान अगर तुम्हारे पास ब्लैंक में तुम दूसरी चाल वाले कमरे ना बेशते हैं और दीपू करने के वास्त इस चाल कमरे निन भेश सकता है खान वह देख ओई शंकरा अगर मुझको मालूम होता ना कि तू गाउं जा रहा है कि गीता बाबी का से वर लाने के वास्ते तो मैं तुझको गाउं नहीं जाने देता उसी वक्त तिस्चाल का कमरेश के तुझको रूपया देता मैं ये रूपया नहीं लूगा खान इसपटार जाएगा रूपया देगा मिस्टर शंकर अगर आप कुछ दिन और ना आते तो दीपक के ठीक होने का मौका हाथ से खो बैठते मैंने तो आप से उसी वक्त कहा था कि आपरेशन फॉरन हो जाना जाए यूई बंदवस्त में बिल जा रहा डॉक्टर साब खैर कोई बात नहीं है नो दस ज्यारा आप ऐसा कीजिए दिपक को बारा तारीख को यहां ले आएए ऑपरेशन हो जाएगा तेंकिस सेर डॉक्ट साब आपरेशन की फीस आपरेशन के बाद यह मेरा असूल है निदाला जाए पर जो कुछ है मेरे पस कुछ नहीं हुप है प्रुट्चा बात Lor दॉटी है कि जख और वाग देया का कि उच आक The उचाца कि उच जचने उचने मुझ करना जो खिर मार जो हुआ, जो जो होुआ जो होुआ। जो हम लो पीटी भी मार है। सुष्मा को, कैंसर है न, कैंसर, वो अस्पताल में, बेहो अस्पड़ी में, हमारे पात, इलाज के लिए तो क्या, खाने के लिए भी कुछ नहीं, सब मिल जाएगा, सब मिल जाएगा, भगवान हमारी प्रांत चरूर सुनेगा, उस्पा भगवान, अरे वो क्या सुनेगा, भगवान तो बहरा है, बहरा, सुष्मा के माँ, यह फाहम है, कि इंसान भगवान की अवलाद है, इंसान का बाप, तो उसका अपना बनाया हुआ रुपिया है, रुपिया, यह है वो रुपिया, यह, फूरी देर पहले, यह किसी और का पाप आँ, अब यह, अब यह मेरा पाप है, मेरा पाप, इससे मेरे बेटी का इलाज होगा, यह लो, यह लो, ले जाओ मेरे पाप को, अरस दाक्टर के मुझ के उपर भाओ, चुक्धता है, कि रुपिया नहीं, तो इलाज नहीं हो सकता, वारे बाक्टर, एक्राथ कतार को बंदा। नया मुश् нуж रिंस ठापों!! आतार मुट्प्पूंगो पापो लंकि कीमिं। अनी कीमिा पापों!! प्राथ कीमि आतार जाताता मुट्पू! करिंदा ए रज़ लिफ और लोग कर आया कर आया मिया पर रॉसा दाक वा चींदा है यह कर चींदा है चीन कर देता नहीं, नहीं देता, इसने, इसने मुझसे गीता को चीन लिया, भीपक की आवाज चीन लिया, अगर आवपरेशन से आवाज वापस आ सकती है न, तो इसने फेक्टरी में ताला लगवा दिया, गीता के जेवर उड़ाने के लिए बनवारी भेज दिया, तुमने रूपया दिया, तो बदकिस्मती को उस बुड़े के भेश में भेज दिया, खान, बड़े इम्तहान लेता है ये, ये, इनसान को मौम की तरह पिखलते हुए जजबात देकर, ऐसी आग में जौंक देता है, जो जब जलाती है, तो धुमा नहीं उड़ता है, और जब धुमा उड़ता है, तो जलाती नहीं, सिर्फ सुलगाती है, हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं भी लड़ूगा, जब तक जिन्दा हूँ, लड़ता रहूँगा, मरता रहूँगा, तो यह ना शंकरा, जो तू बात बुलते न, वो भी ठीक है, और में जू बात बुलते हैं, वो भी ठीक है, एक और ठीक बात बनूँ, हाँ, तुझे रोपया चाहिए, मिल सकता है, कैसे, वो रमेश कुमार याद है कि नहीं, कौन, वो साइकल बॉला, वो चंपियन, उससे किया था, कि जो आठ दीन, आठ राज साइकल चलाएगा, तो उसको दो हजार उपय न मिल जाएगा, चलाएगा साइकल, साइकल, दो हजार उपया, हाँ खान, मैं चला हूंगा साइकल, जीवन चलने का ना, चलते रह सुब हो शाँ, के रस्ता खट जाएगा मित्रा, के बातल छट जाएगा मित्रा, के दुख से जुगना ना मित्रा, के इकल जुगना ना मित्रा, जीवन चलने का ना, चलते रह सुब हो शाँ, के रस्ता खट जाएगा मित्रा, के बातल जट जाएगा मित्रा, के दुख से जुगना ना मित्रा, के इकल जुगना ना मित्रा, जीवन चलने का ना, चलते रह सुब हो शाँ, जीवन से हार मानता उसकी हो गई छुट्टी, नाक चला कर कहें, जिन्दगी तेरी मेरी हो गई पुट्टी, जो जीवन से हार मानता उसका हो गया चुट्टी, नाक चला कर कहें, जिन्दगी तेरा मेरा हो गया पुट्टी, ते रूठा यार मना मित्रा, के यार को यार बना मित्रा, ना खुद से रहो खफा मित्रा, खुदी से बने खुदा मित्रा जीवन जलने काना, जलते रहो सुक होशा उजली उजली भो सुनाती तुतले तुतले बोल अंधतार में सूरज बैखा अपनी गठडी को क्यों से आँख लड़ा मित्रा, समय से आथ मिला मित्रा के हो जा किवन किवन मित्रा, के चलता रहे चरन मित्रा जीवन जलने काना, जलते रहो सुक होशा जीवन जलने काना, जलते रहो सुक होशा के चली शाम करंग महल में तपती हुई तु पेरी मिली कगंसे साज किलाने मिली कगंसे साज किलाने है कर दो तुस नहरी के रात बिखर जाएगी मित्रा के सूरज चड़ जाएगा मित्रा का पिला बढ़ जाएगा मित्रा जीवन चलने काना चलते रह सुखोशा जीवन चलने काना चलते रह सुखोशा किला आएगा जाएगा किला किला जीवन भुखोशा किला जीवन प्रिफर जाएगा हिम्मत अपना दीन धर्म है इम्मत है इमान हिम्मत अल्ला हिम्मत वागर हिम्मत है भगवान इम्मत अपना दीन दर्म है हिम्मत ऐ इमान हिम्मत अल्ला हिम्मत वागुर हिम्मत है बगवान कि इस पे मरता जा मित्रा कि सकता करता जा मित्रा किसी सु जुपाता जल मित्रा कि जग पर चाता जा मित्रा कीवन चल लेकाना, कल दे रहु सुद होशा कीवन चल लेकाना, कल दे रहु सुद होशा के रस्का चट जाएगा मित्रा, के बादल चट जाएगा मित्रा के जुब से खुपना ना मित्रा, के गपल रुपना ना मित्रा दिन रात की ठकावट और कड़क्ती धूब की वज़ा से मामूली सा हैम्रेज हो गया है रात को शायद कम खून बहे लेकिन दिन के बारे में कुछ नहीं कह सका है अच्छी बात है आप ये गुलुकोस इसे पिला दीजाए का डली सामली likely राम कि बातोर प्रें तेले पिलाई में है थ headed फिह ले मेच्छी दाटे बातों के घुलुकोस इत्लिनस प्रें काแ ANSirm अथी पातिये आपना इता रातुपित्य कि प्रिक्तित्य अगर मेरी किसमत में बोलना होगा, तो मैं ठीक हो जाओंगा, आप साइकल से उतर जाएंगे, अगर आपको कुछ हो गया, तो मेरा क्या होगा? कुछ ने होगा मुझे, कुछ ने होगा जीवन चलने काना, चलते रहो सुब हो शाँ के रस्ता कट जाएगा मित्रा, के बादल चट जाएगा मित्रा चोता सा इक देपक है और तिम तिम करती जोती ही, हीरे जैसी आक्सिसके दूद रहे है मोती के नन्ने हाथ जुड़े मित्रा, ना इसका बात मुणे मित्रा अगर ये खो जाएगा मित्रा, तो जूटा हो जाएगा मित्रा जीवन चलने का ना, चलते रहो सुब हो शाँ जीवन चलने का ना, चलते रहो सुब हो शाँ इक दूआ बस तुझ से मंगूँ मैं आज भिछा कर परणा, मेरे यार की रक्षा करना, कदम कदम पर अल्ला मेरे यार की रक्षा करना पदम पदम पर अल्ला के लब कर नहीं दुआ मित्रा के ज़िड़ी हाथ बना मित्रा के बेरा खार लगा मित्रा तुझे तब कहू खुदा मित्रा तुझे तब कहे उदा मितना जीवं जन्ने घाना चन्ते रो सबोोषा चुन चाही करेंगी हम सबको बोलतिया आगर कोई बोला तो मुस कर गाट डालेगा हम तो भी बोल दिया ऑगर कोई बोल दालेगा कोई बोला तो मुसका फर्ट डालेगा था भासता बवाल भाल अविलिये शेंकर मैं डॉक्टर से मिलके आता हूँ, तुम इसका सारा समन तयार कर दो, किसे कल हॉस्पिटल जाना है अब दो-चार दिन में दीपक बोलने लगेगा है न? दीपत, तेरी दादी मा कह रहे थी, जब तु बोलने लगेगा, तेरी लिए नई मा आएगी मालूम है न? कौन होगी तेरी नई मा? मैं? सच? कल बच्चु जी का ओपरेशन होगा, फिर बोलेगा दुनिया स्वर्ग हो जाएगी मेरे जीवन का सपना पूरा हो जाएगा है न? अच्छा ये बता, जब तु बोलने लगेगा, तो सब मांगाया करती थी, जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है तुझे याद नहीं, है डफू, मैं सुनाता हूँ, लिखकर याद करना, है? याद जिन्दगी याद कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है तु धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ आँखों में समंबर है, आशाओं का पानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का नगमा है जो दिल को तसली दे, वो साज उठा राओ दम भुटने से पहले ही आवाज उठाला हो तुशियों का करन्य है, आश्कों की जबानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का नगमा है जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है एक प्यार का नगमा है, तो जोंकी जबानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है एक तुष्वार्ट लाओने प्रॉप टुष्वार्ट लाओने आपक्वार्ट रॉप रॉप प्राथना उस बच्चे का है यह ख़त उस बच्चे का है, जिसको आप लोगों पर बहुत परोसा है वो लिखते हैं, अगर मेरा हवाज मुझको वापस नहीं मिला तो मेरा बाप का दिल पर क्या गुजरेगा, मेरे टाड़ी का दिल तूट जाएगा वो लिखता है कि अगर मेरा हवाज मुछ को वापस नी मिला, तो मेरा जाना दादी खाम से मर जाएगा वो लिखता है कि अगर मेरा हवाज मुछ को वापस नी मिला, तो मेरे खान अंकुल का क्या होगा कोई अपने और ते समय गख लेगा और क्या होगा ऑडर माल्द तुम्हारा खाजाना वे सब कुछे तुम्हारा बंडार में कोई इंक भी निए वे थे तुम्हारा सावास देख मासूंज बच्छे को आपका बड़ा मेरा महानी होगा वांचे दुआं मांगते हैं कर दो, मुझा हुएू झाल आपरेशन हो गया यह से आपरेशन काम्याब है जो खराबी थी वो ठीक हो गई ओ बोलता है ना होश में आने पर पता चलेगा होश में कब आएदा चल्दी ही आ जाएगा घबराने के कोई दरुवत नहीं जो दिल को तसली दे वो साज उठाना हो तल भुटने से पहले भी आवाज उठाना तुषी हूं का तरणन है अश्क की जमानी है जिंदगी आर कुछ धी नहीं तेरी नही कहानी है पेपर्स नर्स डॉक्र साब काफी देर हो चुकी ये अभी तक होश में नहीं आया मिस्टर शंकर आपरेशन के बाद तो बड़ी उम्र के लोगों को भी देर लगती होश में आने के लिए ये तो बच्चा ही है और हाँ आपके साथियों के बाहर भीड जमा है इस वक्त रात की जारा बच चुके हैं आप उनसे कहिए कि अपने अपने घर जाएं झाल सच अपरे काल से attendees और मुने only सच सच आम अपने काल से आप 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 काल से आप इसाप मिह आप काईपक की आवास सुनी है जोड़ी ऑज कुछी भी नहीं, तेरी मेरी नहानी है माँ, बाप सुना तुमने, बाक्स आप कहते हैं लीपड़ पॉलने लाए अबस्तर क्या बना प्रकाश उसुने बोलना, बोलना बापु, लीपड़ पॉलता है, बोलता है मिस्टर शंकर, मैं आपके जजबात के खदर करता हूँ लेकिन आप लोगों को इजाज़त नहीं दूगा कि मेरे मरीज के सामने आप शोर मचाएं जैसे जैसे उसको होश आएगा, वैसे वैसे उसका दर्द पढ़ेगा दीपक को आराम की ज़रूत है इसलिए बहतरी इसी में है कि आप लोग भी आराम करें और दीपक को भी आराम करने लें अब मैंने अब सारी जिंदकी आप उसकी आवास सुनेंगे प्लीज माँ, माँ आजब, डॉक्टस भी ठीक कहते है इसे, इसे अराम करने तो हाँ, अराम करने तो इसे Hello Mr. Shankar Good morning Docter-saab Good morning Assalamu Alaikum Doctor-saab Salam Khan-saab दीपक कैसा है दीपक, आप लोग के जाने के बाद जरा तरज से बेचाइन था अभी अभी सुया है टॉक साब, हम लोग अंदर जा सकते हैं, आप उसके पिता हैं, भला आपको कौन रोख सकता है, मिस्टर शेंकर, मैं सिर्फ डॉक्टर ही नहीं, बलके एक हमदद बुज़र्ग की हैस्यस से इतनी सला जरूर दूँगा, कि कम से कम आज आप लोग उसके सामने न जाएं, क्यों देपक अगर बेहोश नहीं तो होश में भी नहीं, आँख खोलता है, सो जाता है, लेकिन देपक को अच्छी तरह मालूम है, कि आपका सपना उसकी आवास सुनना है, आँख खोलते ही अगर वो आप लोगों को देखेगा, तो जरूर बोलेगा, और हो सकता है, कि चला भी द जाएगा, तब तक नहीं जाएगा, जब तक उसका जखम बिल्कुल ठीक नहीं हो जाए, डॉक साब, मैं उससे मेले बगार ही रह लूँगा, गर्ड, गर्ड, जहाँ साल और साल इनदार किया, वहाँ एक दिन और सही, डॉक साब, येस, आपने, आपने उसकी आवास बोलता है ना, वह बोले था, वह बोलेगा, और हमिशा बोलता रहेगा, थेक किसा है, बाइ, शंकर भाई बहुत-बहुत मुभारक, करतार सिंग ने बताया कि अपना दीफक बोलने लगा है, गॉड इस ग्रे, अच्छा, एक ख़बरी हम ने सुनी, दूसरी तुम सुनो, फक्टरी को निलाम होने से बचा लिया और आज से काम शुरू हो गया लाले दीजान जय वो देते है ना, तो फक्टरी पालके देता है यार शंकर, मैं फूल दीपो को दे सकता हूँ आज तो इसे मैं भी ने मिल सकता हूँ ठीक ठीक थाक तो है ना कब छुट्टी की घंटी बज़े और कब तो हम अस्टाल जाओ यही न यार रीपा के पास नहीं रहूंगा कम से कम उसके दर्वाजे के बाहर बैठाऊंगा तसली तो रहेगी बज गई घंटी यही तेड़ी तेड़ी नर्स लेड जो मैं बोल सकता हूं मैं बोल सकता हूं महाँ जी जयी महाँ जी उसको नसर लग जया इस दुन्यका नसर मोग बूरा है महाँ जी उसको नसर लग जया ड witness और साथ डिरो ईस्स पाशुन होंगा कि नहीं नहीं डिरे desc साथ बेठा अज घंच जाएकाना खान साहिब, खून बहुत बह चुका है, हमारे emergency stock में जितना खून था वो दिया जा चुका है, पेशन को और खून की जरूरत है, आप अपने कुछ आदमी मेरे साथ भेजिए, ताकि उनका blood test लिया जाए test उसका कोई जरूरत नहीं, डाक्टर साहब, उसका कोई जरूरत नहीं, उसका खून, मेरा खून एक है, आप को याद नहीं, उसीने तो मेरे जाल बचाया था, अपने खून दे कर, तो आप मेरे साथ हाईए blood pressure कम होता जा रहा है, heart beat कमजोर हो गई है, हालत किरती जा रही है, no improvement अंकल आप क्यों रो रहे हैं, वो तेरा हावास सुचके, आप कुछी से रोते हुए, डेड़ी कहा है, वो वक्षरी वाला उसको सबदस्ती ले गया, बड़ा अधालत है, बड़ा मुकद्बा है, इस वक्त? वो दिली गया है, बड़ा मजबूरी था, वो तु फिकुर में करो है, वो दो दिन में आ जाएगा खान अंकल, इंको पता है कि मैं बोल सकता हूँ, वो बहुत खुश है ना, वो खुशी से इतना पागल है, क्यो उसको अपना होची दी है, हाँ, अगर होश होता, तो मेरी आवा सुने बिना कहीं नहीं जादे देवर चीक, देवर चीक, देवर चीक, और दादा दादी? वो लोग भी दूरी था, वो भूले लोगे ना, तो तक गया था, तो मैंने का जाओ, घर जाओ, घर जाओ का अराम करो, कल सुबू आएगा, कल सुबू आएगा, बोल तेरे वास्ते क्या लाएगा, चकलेट लाएगा, और बोल क्या लाएगा, तैड़ी, इंशाला, खान साहिब, खत्रे की घरी टल गई, शंकर बच किया है, ओय मित्रा, तेरे लाख लाख शुकर, ललाची, मैं दीपा को बल के आता है, अभी दीपा को कुछ न बताईए, बताईए, वित्रा! कैसी तबियत है शंकर दीपक कैसा है दीपक ठीक है आप आप बोलते क्यों नहीं डॉक्टर साहब दीपक कैसा है कहा तो दीपक ठीक है आप आप सिर्फ होंट हिला रहे हैं आप आप बोलते क्यों नहीं है बोलते क्यों नहीं आप शीशा गिरा बिरकर तूट गया मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया है मुझे आवाज तक नहीं आई मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया कोल दो यह पतिया शंकर डॉक्तर डॉक्तर मुझे कुछ सुनाई नहीं देता ओ नॉ शंकर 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 पापू, मुझे कुछ सुनाई नहीं देता है आप मेरा बात सुनाई नहीं देता है तमाग पर गहरी चोट लगने है कारण ये सुनने की शक्ति खो बैठा है ये कुछ सुनाई नहीं देता रोक्तर, मैं महरा हो गया हूँ खान अंकल तो कह रहे थे, कि डैड़ी मुकदमा जीद गया है फिर अभी तक क्यों नहीं आए बस एक-दो दिन में आ जाएंगे दो दिन, दो दिन करते तो आट दिन गुजर गया है डैडी के बिना मुझे नीज भी नहीं आती और आती है तो डराओने डराओने ख्वाब आते हैं डैडी तो ठीक है ना? बिल्कुल ठीक है डैडी ने कहा था जब तू बोलने लगेगा तो सबसे पहले मुझे गीत सुनाना इतने जिनों में तो मैं क्या कुछ बोल गया और डैडी ने कुछ भी नहीं सुना कौंसा? कौंसा गीत सुनाने के लिका था? वही जो पहले मेरी मा गया करती थी फिर डैडी गाते हैं और तुम भी और मुझे भी गाना है मुझे सुना? नहीं, जब मैं डैडी को सुनाँगा तब सुनने ना वोगीत मुझे पूरा याद है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है चीक तो है चलो अच्छा है मैं ही चिलाया करता था कि दुनिया में बड़ा शोर है दुनिया बहुत चिलाती है है, खान, हम मुझे कोई शोर सुनाई नहीं रहा है मैं कुछ नहीं सुन सकूँगा टीपक, टीपक की आवास भी नहीं सुन सकूगा कभी नहीं सुन सकूगा इसलिए, इसलिए के मैं बहरा हो गया हूं हैं मैं बढ़ा हो गया हूँ मैं बढ़ा हो गया हूँ अच्छे मैं मर चला था तेरे दिख पच गया हूँ हा तो जाँ पुलत ना तो बढ़ा हूँ झाओ ना तो बढ़ा हूँ झाओन तो फबढ़ा हूँ तू धार है नतिया की काउंसिल एंगाई तूने हाँ तू धार है नदिया की मैं तेरा की नारा हो तू मेरा सहारा है मैं तेरा सहारा हूँ आखों में समंदर है आशाओं का पानी है जिन्दगी और कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहाई है एक प्यार का लामा है उच्छ पाकर खोना है जीवन का मतलब तो आना और जाना है इस वात का लामना है तेरी मेरी कहाई है जिन्दे की और कुछ भी नहीं यई च्हादी मेरी कहाई है व्म्यthsा रामना HAL झाल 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 जो की रवाणी है जिन्दीया कुछ भी मनि तेरी मेरी कहाली है एक तुपयार बनव मने वो जो की रमानी है इन दिया कुछ भी मेनी तेरी मेनी रमानी है